नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ कद्दू का सब्ज़ी। कद्दू की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। इसे कम तेल में और कम मसाले में बनाया जाता है। तो चलिए कद्दू की सब्ज़ी बनाते हैं। कद्दू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैं कद्दू ले ली हूँ। ये कद्दू लगभग डेढ़ किलो का है। मैं कद्दू को छील ली हूँ। छील के धो के अच्छी तरह मैं काट ली हूँ। दो प्याज काट ली हूँ, तीन चार मिर्च काट ली हूँ। अब मैं गैस को जला लेती हूँ। मैं तेल गरम कर ली हूँ और मैं जीरा को डाल देती हूँ। अब मैं हरी मिर्च को डाल देती हूँ। हमारा जीरा हरी मिर्च पक चुका है। अब मैं प्याज को डाल देती हूँ। इसे अच्छी तरह मैं मिला लेती हूँ। हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैं कद्दू को डाल देती हूँ। कद्दू को डाल के अच्छी तरह मैं मिला लेती हूँ। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेती हूँ। पाँच मिनट हो गया है। अब मैं स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह मिला लेती हूँ। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अब मैं आदि लहसुन गोलकी जीरा का पेस्ट डाल देती हूँ। मैं छोटे चम्मच से एक चम्मच गरम मसाला को डाल देती हूँ। छोटे चम्मच से डेढ़ चम्मच मैं हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह मिला लेती हूँ। हमारी इस रेसिपी से कद्दू का सब्ज़ी ज़रूर बनावे, आपको ज़रूर पसंद आएगा। हमारा कद्दू अच्छी तरह पक चुका है। अब मैं इसमें धनिया पत्ता डाल देती हूँ और अच्छी तरह मैं मिला लेती हूँ। हमारा कद्दू का सब्ज़ी बन गया है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारा कद्दू का सब्ज़ी कितना अच्छा लग रहा है। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। अगर इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।